है विवेक बिंद्रा इंट्राक्शन मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट बिजनेस कोच आज तक कि जितना भी बिजनेस को ले करके इंपॉर्टन्ट लर्णिंग है पूरा बिजनेस को बिल्ड करने के लिए एक ही वीडियो में सारे लिसन दिने जा रहा हूं एक साल अगर आप कहीं ट्रेनिंग लेगे ना वो एक साल की ट्रेनिंग को समराइज करके दस पॉइंट्स में बताऊँगा एक स्टार्ट अप हो या बड़ा बिजनेस हो फेलियर के दस कारण क्या होते हैं अगर यह दस चीजे जो मैं बताने वाला हूँ आपको यह अगर ठीक हो वह या आपके बिजनेस में सेफ हो जाएगा बिजनेस की हेल्थ ठीक हो जाएगी इनको मैं दस पॉइंट्स में डीटेल ने बताने वाला हूँ 2015-16 की एशिया की रिपोर्ट देखें इंडिया ने केवल 1423 पेटेंट फाइल किये कोरिया ने 14600 पेटेंट फाइल किये चाइना के 39800 पेटेंट हैं और वहीं जैपैन 44200 से जादा पेटेंट फाइल करके एशिया के अंदर स्टार्टप्स में सबसे आगे निकला है Forbes ने most innovative list of companies ने काली उसके अंदर 25 top corporate जहां सबसे जादा innovation होता है इंडिया की 25 में एक ही company आई Asian paints रतन टाटा continuously अपना dissatisfaction publicly express कर रहे हैं इंडिया में actual disruption और actual innovation इंडियन व्यापारियों में exist नहीं करता अगर आप चाहते हैं कि वो अपने business को actually बढ़ा करें ये 10 points जिंदगी बर चापके print out लेके हर जगे इसको लगा लें याद रखें ये 10 points आपके लिए meal का पत्थर साबित होंगे 2015 में इतने खराब experiences हुए इतने खराब experiences हुए कि 2016 की funding बहुत नीचे चली गई 2015 में startups को funding मिली 7.5 billion dollar की वही 2016 के अंदर हमारे startups के वल 3.5 billion dollar का fund ही attract कर पाए वो energy कम हो गई आज investor पैसा डालना ही नहीं चाहते क्योंकि हमारे इंडिया में startups को बढ़ा करना और maintain business को करना आता नहीं है लोगों को startup के ecosystem को लेके the most popular 10 cities हैं पूरे दुनिया के अंदर उनमें इंडिया की किसी में city का नामें नहीं आता mostly सारी cities American है number one पे Silicon Valley two पे New York City, Los Angeles, Boston ये Tel Aviv इसराइल से आती है फिर London, Chicago, Seattle, Berlin, Singapore इंडिया का कही नामें नहीं आता हाँ बैंगलोर तो है लेकिन top cities में नहीं आ रहा कि अबल बैंगलोर ही रजिस्टर हो रहा है दुनिया के मैप पे quickly 10 points लेते हैं पहला point है missing innovation around customers money making model सारे जितने व्यापारी हैं पहले अपने money making model को calculate करते हैं ये नहीं देखते हैं कि उनका customer का money making model क्या होने वाला है मेरे customer को exactly सफलता कहां से मिलेगी मैं देखो सफलता कहां से मिलेगी ये सब calculate कर रहे हैं लेकिन जब तक customer की सफलता कैसे होगी उसकी profitability उसकी liquidity उसकी growth उसकी productivity उसका gross margin उसका revenue उसका inventory turnover cash flow brand equity उसका customer acquisition or retention और उसकी velocity speed of transaction किस प्रकार मेरे customer अपने money को लेके grow करते हैं किस प्रकार मेरे customer का money making model और recurring revenue model grow करता है जिस दिन वो समझ में आएगा तो customer की need से मेरी greed पूरी होगी पहला point innovation कैसे आता है what problem are you solving in your customer's life which he cannot solve on his own innovation किदर होगा customer की need पे होगा ये पहला point है और अगर हम थोड़ा बहुत need समझ भी लेते हैं customer की Indian startups तो ऐसे है जो copy मारने में बड़े तेज हैं Uber आया उसकी against Ola खड़ा कर दिया Airbnb आया उसकी against Oyo खड़ा कर दिया Amazon आया उसकी against Flipkart खड़ा कर दिया Spotify आया उसकी against Gana खड़ा कर दिया अगर customer की need को समझने की कोशिश भी कर रहे हैं वह सीधा सीधा American startups को एकदम copy मारने की इंडिया में कोशिश कर रहे हैं अपना बड़ा innovation अभी तक Indian startup ऐसा कोई भी ने जो पूरी दुनिया में चाच चुका हो next point है negative cash flow and negative working capital this is one of the biggest reason एक startup सूख जाता है क्या हो जाता है सूख जाता है उसका जो blood होता है जो एक organization को run करता है जो शरीर को चलाता है वो खतम हो जाता है a check in hand means nothing one more time come on a check in hand means nothing you need cash profit important है cash भी important है आपको दोनों चाहिए दोनों अलग अलग चीज़े हैं आपके books of account में हो सकता है profit आ रहा हो लेकिन आपकी cash की payment delay होती जा रही है customer से market से पैसा वापिस recovery नहीं हो रही recoverable slow हो गई उसको बोलते है negative cash flow हो सकता है books of account में आपके invoices में आपके पास में margin हो लेकिन धंदे में cash running business के लिए working capital चाहिए होता है फिर आप बार-बार funding agency ढूणते हैं funding agency ढूणते हैं और कहीं भी funding agency एक level के आने के बाद वो आपको fund देना बंद कर देती हैं वो negative cash flow one of the biggest reasons हमारे start-ups को बरबाद करने के लिए कुछ Indian start-ups जो भी पीछे बंद हुए one of the most funded start-ups जो बंद हुए उनके में नाम बताता हूँ आपको जैसे कि ask me.com आटो राजा टैलेंट पैड फैशन आ रहा आटो अन कैब फ्रैंक्ली मी यह सारे अच्छे बड़े funded start-ups थे खतम हो गए positive cash flow बना के रखिए जो माल बेच रहे हैं कोशिश करिए payment advance में या time पे ले सकें तीसरा point है expansion with negative margin पिछला वाला था cash flow के बारे में यह है margin के बारे में अगर gross margin ही नहीं है बहुत सारे start-ups ने आज कल क्या सोचना शुरू किया market को acquire करो loss leading strategy पकड़ो पूरी market को acquire करने के लिए सस्ते में माल बेचना शुरू कर दो valuation बड़ेगा तो बाद में पार्ट fund लेके इसको बढ़ा लेंगे ध्यान दीजिए अगर शुरू से आपको यह clear नहीं है आपका profit कहां से आएगा बाद में मरेंगे पका मैं कितने लोगों को दुखी देखता हूँ मेरे leadership funnel में आते हैं फिर उनको समझाते हैं उनका दिमाग के ढखकन खुल जाते हैं leadership funnel program में यह दिक्कत क्या है यह धन्दा करते है सस्ता बेचने के चकर में शुरू से ही margin के साथ compromise कर जाते हैं ध्यान दीजिए पहले से ही plan बना के रखिए कि कब और कैसे अपने margin को cover करेंगे सस्ता बेचने के चकर में market को acquire करने में deep pockets के लिए अगर preparation नहीं है पहले prepare नहीं किया जिन्दगी बर repair करते रहोगे बाद में बड़ा सा लिखा होगा shut down और हमारे आते हैं leadership funnel में बिचारे रूते हैं मैंसा परसनली बैठके यही गलतियां कर रहे है कि टीम विदेश से इंडिया आई थी नवरतनों की मदद से पूरे देश को control कर लिया क्या आपके पास आपके talented high potential high performance high skill high will क्या आपने highly capable लोगों की manpower तयार करी है यह मेरा question है आप से क्या आप उनकी competency mapping उनकी competency assessment कर रहे हैं क्या आप देख रहे हैं आपके पास ऐसे लोग हैं जो आपके vision को execute कर जाएं क्या आपके पास ऐसे लोग है जो आपके ideation को execution में convert कर दे क्या आपके पास ऐसे लोग हैं जो most talented लोग highest enthusiasm और energy के साथ काम कर रहे हैं यह बहुत important चीज़ है उनके edge को पहचानिये और उनके edge को energize करके उनको engage कर दीजिए अगर बढ़िया manpower नहीं सब कुछ अच्छा होने के बाद भी अखेले आप थोड़ी काम करेंगे ललूलाल गुलाब जामुन वाले थोड़ी है आप गल्ले बे बैठके चिपक के थोड़ी धंदा बड़ा कर सकते है manpower तो आपको चाहिए ही चाहिए अगर नहीं देखा how to build high performance team वीडियो वो जरूर देखिएगा पांचवा पॉइंट है मेरा scalability with recurring revenue model ये scalability और recurring revenue model दो चीज़े है scalability मतलब business में बड़ा होने का model क्या आपने ढूंडा क्या वो ढूंड पाए है कि business बड़ा कहां से होगा कहीं start-ups बड़े profitable होते हैं कहीं start-ups में margin अच्छा होता है कहीं start-ups अपने region के अंदर अच्छा काम कर जाते हैं local regional startup बिजनेस होते हैं लेकिन वो बड़ा कैसे किया जाये जो पूरी दुनिया में फैल सके उसकी तैयारी पहले से नहीं करते हैं और दूसरी चीज़ बड़ा होते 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 जो आपके customer है क्या वो regular customer बन पा रहे हैं क्या आपने customers को retain कर पा रहे हैं आपके कस्टमर आपको recurring revenue दे रहे हैं लगातार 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 revenue दे पाने वाले कुछ assured customer जो की long term contract के साथ काम करते हैं जो की आपके साथ जुड़े रहते हैं इसके उपर अभी आपने पीछे वीडियो देखा था regular income के उपर कि बिना मेहनत के साथ regular income कैसे बढ़ा है नहीं देखा तो वो भी दरूर देखेगा वो वीडियो पुरा डीटेल है लेकिन यहाँ पे एक point है जो बड़ा महत्वपूर्ण है कि एक तो business बढ़ा होना चाहिए और दूसरा business में कुछ sustained retained customers के लिए recurring revenue मतलब regular income वाले methods को build करें अग अगर ऐसा रहेगा तो आगे दौड़ पीछे चोड़ आगे दौड़ पीछे चोड़ इसका tension नहीं रहेगा विया फारी यही करते हैं नहीं नहीं customer के पीछे भागते रहते हैं पुराने वाले पीछे चूड़ते रहते हैं छटा मेरा point है mixed marketing signal and wrong positioning इसके ओपर तो leadership funnel में इतन एक question आते हैं मेरे साथ live workshop में लो question करते हैं problem क्या है लोगों को पता ही अपने product को market में position कैसे करना है वो है कौन आपकी identity है क्या आपका perfect customer कौन है आपका imperfect customer कौन है आपका perfect product क्या है आपका imperfect product क्या है आपका product ठीक से plan नहीं किया गया आपका customer का segmentation ठीक से plan नहीं किया गया हर ज जाकर के वही product present करना है अपना single signal ढूंडिए आप कौन है जिससे आपकी identity तयार होगी है क्या आप newest है क्या problem solver है क्या best है आप most convenient है cheapest best value most prestigious maximum feature है या फिर आप most reliable है इस प्रकार की कहीं तरह की positioning होती है जब आपको positioning पता हो कि आप हैं कौन आप उसी हिसाब से packaging करेंगे उसी market में present करेंगे उसी हिसाब की scheme लाएंगे policies लाएंगे पीछे back end की टीम भी उसाब से त्यार होगी आपकी marketing की planning ठीक है के नहीं है single signal दे रहे हैं के नहीं दे रहे हैं पहुंच रहे हैं market में पूरी market of saturate होने को आ गई यह बिचारे लास्ट में आ रहे हैं और यह तो market में चल रहा था मैं भी ले आता हूं मेरा भी खरीद लो मेरा भी खरीद लो फिर discount देते रहे ना उसके बाद बैट करके scheme चलाते रहे ना margin कम करते रहे ना उधारी देते र बाद में बिचरा struggle ही करता रहता है यार कोई खरीद नहीं रहा है कोई खरीद नहीं रहा है बढ़िया customer नहीं मिल रहा customer तंग कर रहा है customer मेरे competitor के पास चला जाता है customer उधारी मांगता है इस पे तो बहुत discussion करते हैं मेरे participants आके मेरे साथ हम पूरी entrepreneurship आपको सिखाना चाहते है इस छोटे से summary वीडियो के माध्यम से आठवा point है save yourself from getting out competed आपने अच्छा business नहीं चुरू कर दिया लेकिन आपका competitor आपको ध्यान से देख रहा है ये आदमी कर क्या रहा है उसकी पूरी नजर है आपके उपर उसकी चील की तरह पहनी नजर है आपकी हर चाल के उपर वो poker की चुप चाप खड़ाओ करके देख रहा है आपको ये आदमी कर क्या रहा है पहले से त्यारी करके चलना है आपने entry barrier का मेरा वीडियो देखा था मैंने वाँ कुछ points share किये थे intellectual property rights, patent and licensing या proprietary technology आप कुछ ऐसी planning करके चलिए जो फिर आपके competitor के पास राज खुलने नहीं चाहिए कोशिश करिए अपनी brand equity अच्छी करने की या फिर sourcing अपने माल की इतना सस्ता करी दीजिए economies of scale build करके इतना सस्ती purchasing कहीं से उठाला जाए तो competitor बचारा सोची ना पाया और ये माल इतना सस्ता बेच कैसे रहा है उसको पता ही न लगे कहीं तरीके हैं आपको ये now में सारे बै लास्ट में आपको प्लान करना होगा दुबारा से वीडियो को सुनिएगा दो तीन पांच छा पांच छे साथ आठ बार इस वीडियो को सुनिए ताकि आप इस समझ सकें कि इन दस में से कौन से पॉइंट में आप कमज़ोर हैं अच्छा बिजनस करने के बावजूद भी क उसको फीड फॉवर्वर्ड में कनवर्ट नहीं करते कस्टमर आपको अपने एक्जिस्टिंग प्रॉडट के साथ परिशानियां बताता है आप सोचते हो यह डिस्काउंट मांग राइस यह कर रहा है सिगनल दे रहा है कस्टमर क्या दे रहा है सिगनल कंप्लेंड देखिए वो सिगनल होता है he wants to be with you but only thing that he is expecting is यह थोड़ा सा अपने आपको बदले मैं तेरे साथ रहना चाहता हूं इसका मतलब उसके प्रॉडट में आपके प्रॉडट में उसको कुछ तकलीफ आ रही है कि रहा है थोड़ा सा चेंज लिया I want to be with you that's called complain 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 का मतलब क्या है वो आपके सा रहना चाहता है अगर वो complain नहीं कर रहा है वो बड़ा dangerous है भाई customer आपको complain ही ना करे चुप चाप आपके competitor पर जाके shift हो जाए आपको बिना बताए वो ज्यादा dangerous है complaining customer बहुत बढ़िया होता है complaining customer को घले लगा लो यह आपको बचा लेगा converting the feedback into feed forward इसको बोलते में pivot bounce back करते हैं ना pivot नहा change लाना पहला product cable trial के लिए होता है एक बार और याद रखेगा पहला product cable trial के लिए होता है your first product is never your final product कई improvement cycle लाने पड़ते है feedback को feed forward में convert करिये नहीं तो शुरुआत तो अच्छी हो सकती है बाद में और जाएंगे दस्वा amazing point business model of building complete ecosystem business model of building complete ecosystem ये eco system कैसे है क्या मतलिब होता है इसका मतलब है जीव जीवस्य जीवनम एक जीव अपने जीवन के लिए दूसरे जीव पे निरभर होता है एक जीव दूसरे जीव पर निर भर है अपने जीवन के लिए इसको बोते हैं जीव जीवस्य जीवनम ये एक वेब बन जाता है बिजनस में आईसोलेशन में अकेले में ना करें काम पूरी सोसाइटी कम्यूनिटी के साथ मिलके एको सिस्टम त्यार करें जैसे कि फेस्बुक एक एक एको सिस्टम है बहुत बड़ा अगर फेस्बुक चला गया ना दुनिया से अचानब पूरी दुनिया में तहलका हो जाएगा जैसे कि यूट्यूब एक बड़ा एको सिस्टम है इसमें कितने हज़ारों लाखों क्रोडों लोग इंवल्ड वो किया जहां पर application बनाने वारे लोग आके free में Android का application अपना डालते रहते हैं डालते रहते हैं डालते रहते हैं बिचारे mobile handset makers के लिए मजबूरी हो गई क्योंकि अब Android का इतना बड़ा presence है market में तो वो Android compatible mobile ही बनाते हैं अब वो Android compatible mobile बनाते हैं तो Android पे और ज़्यादा application आती हैं अब ये सब का फाइदा किसको हो रहा है Google को चुकि उसने अकेले में काम नहीं किया उसने दुनिया को अपने साथ जोड लिया क्या आप अपने बिजनस को अकेले में तो नहीं कर रहे हैं ऑपरचुनिस्टिक market के अंदर सामने वाले को पेल दो अकेले में मिल गया एक customer पेल दो कहीं वार ऐसा करते हैं न लोग ऐसा कुछ क्रियेट करिए कि दुनिया का फाइदा आपकी existence से हो रहा हो जिस दिन आप चले गए पूरी दुनिया रुक जाए और कम से कम दुनिया नहीं छोटे शहर से प्लान करिए यह सब हम लोग पूरा दिन दो दो तीन तीन पॉइंट को डिसकास करते हैं डीटेल के अंदर लेकि मैंने आपको दस पॉइंट ऐसे यह बड़ा पाउरफुल वीडियो इसको दुबारा घुमा घुमा के देखिएगा यूट्यूब वीडियो ज्यादा बड़ा कितना बड़ा कर सकते हैं हम लिमिटीड ही रखना यैडर्शिफर्ल में आकि आप मुझसे डायरेट क्वेशचन करते हैं आपके पास एक सुविदा होती है मुझसे अपने बिजनस के बारे में वाक्श hechoप के बीच में ऑपनWe होते हैं जहां मैं हर एक क्वेस्टिंस का जिए मेधारी के सार उत्तर देता हूं आपने प्रशन किया मैंने उत्तर दिया अपने प्रशन इस तरह से हम बहुत से व्यापारियों को सफल बना रहे हैं जिसके लिए आप इस नंबर पर फोन करके थोड़ा पता लगाई है कि अगला प्रोग्राम कब है हो सकता है आपके आसपास हो और कौन से शहर में हो रहा है आज कॉमेंट में मुझे बताइए अगला बिजनस से संबंदित कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं अगर आपके क्या आपको मेरे इन वीडियों से मदद हो रही है लाइक जरूर करि हर रोज में कई नहीं नहीं लोगों से आपके वीडियों से मुझे यह फाइदा हुआ आपके वीडियों से इसा फाइदा हुआ लोगों के फाइदे के लिए वीडियों उनको शेयर करिए यह वहां सब लोगों तक पहुंचे गा ना तो हमारा नाम भी तो ग्लोबल प्रेस के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद